Gujarati Midday dot com સાથે આજે જોડાયા છે ચિડિયાખાનાની કાસ્ટ. આપણી સાથે છે Director Manish Tiwary અને ફિલ્મની આખી Star cast. આજે એમની સાથે કરીએ આપણે એક ચુલબુલી અને મનોરંજક ગપશપ. अ, मनीष जी, आपकी जो film है chidiakhana, ये नाम कैसे आ गया, पहले तो ये बताइए।
chidiakhana के कहानी में जो हीरो है, जब उसे डर लगता है तो उसे जानवर दिखते हैं, और इसमें और भी विषय हैं, लेकिन यहाँ से अ, मैं अपने favourite film maker Satyajit Ray को एक होमाज पे कर रहा हूँ। उनकी भी एक film थी chidiakhana, डिफरेंट सब्जेक्ट की थी, तो ये एक रनिंग सब्जेक्ट है film में और नाम सत्यजीत रे साहब की film से आ रही है।
हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि आपकी जो film है वो पूरी football story है, तो आप लोगों की कोई football story है क्या? ये मेरा सवाल सबसे है।
हाँ, फुटबॉल एक पूरे film की लड़ी है, लेकिन कहानी एक आउटसाइडर की है और कैसे मुंबई शहर आउटसाइडर्स को अपने में जगह देता है, ये शायद उससे, उससे बड़ी कहानी है। अ, मेरी फुटबॉल स्टोरी ये है कि मैं पढ़ने में बहुत अच्छा था लेकिन खेल में पीछे था, लेकिन बोर्डिंग स्कूल में बहुत खेल होता था, तो साइडलाइंस में बैठ करके फैंटेसाइज करता था कि राइट विंगर या सेंटर फॉरवर्ड कैसे खेलता है, कौन से शॉट्स। तो जो शॉट्स मैंने उसमें देखे और फुटबॉल के मैचेस में देखे, वो मैंने उन फैंटेसीज़ को यहाँ पे चिपका दिया और एक्टर से प्ले करवाया।
अ, शगुन, अगर आप आपकी कहानी बता पाएँ football story.
तो मैं एक आर्मी बैकग्राउंड से आता हूँ और हमेशा मैं शहर से शहर शिफ्ट करता रहता था। तो फुटबॉल एक ऐसी चीज़ थी जिसके थ्रू मैं बाकी लोगों के साथ आ, साथ में रह पाता था और उनके साथ कमराडरी बढ़ती थी, मेरी दोस्त बनते थे और ऐसे ही आगे चलता रहता था।
तो बेसिकली मैं फुटबॉल पहले खेलता था film से पहले, तब मैंने कुछ बीच में कुछ पीरियड के लिए छोड़ दिया था, उसके बाद मैंने film की। अ, मैं राइट बैक पोजीशन पे खेलता था, सो डिफेंडिंग का काम मेरा, अ, तब से था। हाँ, film में भी काफ़ी जगह आप देखोगे मुझे डिफेंडिंग करते हुए। तो फुटबॉल खेलते हुए जो दोस्तों के साथ लड़ाइयाँ होती थी, मज़े होते थे, वही कुछ याद है।
मुझे याद है एक बार हम लोग जो है रात को शूट कर रहे थे और, अ, <clears throat> इसमें, अ, एक ऐसा शॉट था जहाँ पे मुझे फुटबॉल को जो है बहुत ज़ोर की किक मारना था और वो जो है एकदम ही, अ, ऊपर जाके फिर वो नीचे आता है और उसको मैं ट्रैप करता हूँ। तो हम लोग सब डरे हुए थे कि you know कि वो एक्चुअली बॉल अगर ऊपर जाएगा तो किसी चौल के ऊपर जाएगा, किसी, किसी बिल्डिंग में जाएगा, वो सब सोच के हम लोग लेकिन थोड़ा काफ़ी डर डर के जो है फिर मैंने किक मारा था, लेकिन, अ, लकीली वो, अ, किसी के घर में नहीं गया और अब एकदम करेक्ट तरीके से आ चुका था वो। तो और बाकी जो फुटबॉल ट्रेनिंग वगैरह जो हम लोगों ने यहाँ पे किया था वो ऑल वो वेरी इंटरेस्टिंग। हम लोगों का जो फुटबॉल कोच था जो मुझे फुटबॉल कोच करता था, Akash, you know he also was very good and वो बहुत ही पेशेंटली मेरे साथ था एंड काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा मुझे ये फिल्म में काम करने का।
राजश्री मैम, आप भी अगर आपकी कोई फुटबॉल स्टोरी बता पाएँ।
मेरी फुटबॉल स्टोरी ये है कि मेरे घर में बहुत दीवाने हैं फुटबॉल के। मेरे पिताजी अपनी जवानी में बहुत फुटबॉल खेलते थे और उनके किस्से सुन सुन के हम तो मतलब कैसे कीचड़ में बारिशों में खेलते थे, जो एक अपने आप में एक कल्चर है <laughs> खेलने का। और बल अलावा उसके अब मेरा एक बेटा है जो फुटबॉल की बहुत बातें करता है। मैं इस तरह से जुड़ी हूँ कि उसके लिए आए दिन किसी ना किसी प्लेयर के नाम की टी शर्ट खरीदनी पड़ती है। <laughs> So that is my football story.
Manish ji, मेरा आपसे अगला सवाल यह है कि ये जो फिल्म की कहानी है वो कैसे डेवलप हुई और एक स्क्रिप्ट से ये कैसे एक थिएटर तक अब फिल्म आने वाली है?
इस, इस कहानी का जो बीज है शायद एक टेलीविज़न पैनल के interview में बोया गया, जहाँ पे हम आउटसाइडर्स की बात कर रहे थे जो मुंबई शहर में आते हैं, और एक सेलिब्रेटेड ऑथर हैं किरण नागरकर, जिसके प्रशांत भी फ़ैन हैं, वो उस पैनल पे थे। उन्होंने एज ए मराठी पर्सन उन्होंने बहुत ही स्ट्रांगली बोला कि मुंबई भले मराठावाड़ा में एक कल्चर है, बट मुंबई शहर सभी कल्चर्स और सभी नेशनैलिटी के हिस्टोरिकली रहे हैं। तो और मैं काफ़ी सालों विदेश में रह कर के और ख़ुद बिहार से हूँ, वहाँ से आया था, तो वो एक पर्सपेक्टिव बना। लेकिन फिर मैं खोज रहा था उस कहानी को लिखने के लिए एक वल्नरेबल कैरेक्टर, तो सबसे वल्नरेबल लिखने से ज़्यादा लिखा गया एक बिहार का टीनेजर बॉय जो सिंगल मदर के साथ एक मराठी चौल में आके आ, रहता है, और कहीं जो आपको मैंने बताया कि मेरा फैंटेसी था ये गेम, वो जुड़ गया, तो वो एक सिंगल माइंडेडली उस गेम के थ्रू सर्वाइवल की कोशिश कर रहा है।
जयेश, आप अगर आपके कैरेक्टर के बारे में हमें कुछ बता पाएँ।
बेसिकली मैं बाबू का कैरेक्टर प्ले करता हूँ फिल्म में। अ, बाबू बीएमसी स्कूल का डॉन है, गुंडा है। बीएमसी स्कूल के सारे बच्चे बाबू ही चलाता है। टीचर्स तो सिर्फ ऐसे ही सिखाने के लिए आते हैं, सीखता तो कोई नहीं है वहाँ, क्योंकि सब बाबू से डरते हैं। ऐसा एक कैरेक्टर है और इसकी ज़िंदगी में अ, बाबू सेंटर फॉरवर्ड खेलता है अपनी स्कूल की फुटबॉल टीम के लिए, तो फुटबॉल टीम भी उसके अंडर है, जो उसकी नहीं सुनता है वो ऑब्वियसली पीटा जाता है। अ, तो ऐसे उसकी लाइफ चल रही है और उसमें जब सूरज आता है तो उसके साथ उसकी कैसी भसड़ होती है, कैसे दो ईगो क्लैशेस होते हैं और कैसे उनके ज़िंदगी एक दूसरे से इन्फ्लुएंस होते हैं, इस बारे में है बाबू का कैरेक्टर।
शगुन, अगर आप मुझे आपके कैरेक्टर्स में आपको क्या अच्छा लगता है जो आप बता पाएँ।
तो मेरे कैरेक्टर ना, का नाम है समीर उर्फ सैम। तो वो ऑपोजिट फुटबॉल टीम वेलहेम्स का कैप्टन है और उन वेलहेम्स और और सूरज के टीम के बीच में एक मैच हो रहा होता है जो बहुत अहम मैच है, जिनके जिसके जिसके रिज़ल्ट पर उन्हें पता लगता है कि उनको अपना ग्राउंड वापस मिलेगा कि नहीं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट मैच हो रहा होता है उनके लिए। और समीर जो है वो तो अपना पूरा खेल रहा होता है, उसके बहुत, उसके अंदर बहुत एटीट्यूड होता है और वो भी थोड़ी, थोड़ा बहुत सूरज को काफ़ी बुली करता है। तो एंड में हमें देखने को मिलता है कि वो आप फिल्म देखेंगे तभी आपको पता चले।
अगर आप दोनों भी आप, आपके कैरेक्टर के बारे में कुछ बता पाए और वो कैरेक्टर की कौन सी बात है जो आपको बहुत पसंद है?
जो मेरा कैरेक्टर है वो विभा का कैरेक्टर है और जो हमारा प्रोटैगनिस्ट है जो कि एक फ़ुटबॉल प्लेयर बनना चाहता है और अच्छा खेलता भी है, ये बाहर आ, बाहर से आए हैं किसी और प्रदेश से और मुंबई में अपना घर बनाने की कोशिश कर रहे हैं और वो एक अलग स्ट्रगल है लाइफ में, अपने पाँव जमाना आसान काम नहीं होता। तो उसमें जो भगदड़ मचती है ज़िंदगी में, जो चैलेंजेस आते हैं उनको फेस करते हैं। तो ये एक माँ है जो अपने बच्चे के प्रति बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टिव है, जो कि हर माँ होती है, लेकिन यहाँ सिचुएशन अलग है क्योंकि वो एक सिंगल मदर है। और ये जो हैं ये फुटबॉल कोच हैं और इनकी और हमारी दोस्ती होती है फिल्म में, और बाकी का आप फिल्म में देखेंगे।
मेरे कैरेक्टर का नाम है प्रताप तलपड़े। जो कैरेक्टर गोविंद नामदेव प्ले कर रहे हैं इसमें, उसके वो असिस्टेंट हैं, राइट हैंड मैन है उनका, वो गुंडा है। वो वो पहले स्कूल, इसी स्कूल का पढ़ा लिखा बंदा है वो, और वो फुटबॉल खेला करता था पहले। और एक ऐसा मौका आता है जहाँ पे सूरज जो ऋत्विक जो रोल कर रहे हैं, वो उनको एक ऐसा अपॉर्चुनिटी आता है कि जहाँ पे अगर वो लोग एक मैच जीतते हैं किसी सुपीरियर टीम के साथ में, तो <clears throat> उनका जो ग्राउंड है स्कूल का वो बच सकता है। तो ये प्रपोजल लेके वो ऋत्विक आता है इस कैरेक्टर के पास में और उससे मदद मांगता है कि आप कुछ कर सकते हैं क्या इसके बारे में। तो ही decides to step in and he decides to help out these people in becoming better footballers and during the course of it to become better human beings. तो मेरा कैरेक्टर इसमें एक <clears throat> कैटलिस्ट के तौर पे काम करता है जो फिल्म को आगे भी ले जाता है, और उसी दौरान सूरज और उसके फैमिली, उसके मॉम के साथ भी एक, एक किस्म का एक अटैचमेंट हो जाता है। और वो एक फादरलेस लड़का है वो, और उसको मुझ में एक फादर फिगर दिखने भी लगता है।
मनीष जी, मेरा अगला सवाल आपसे है कि आपकी ये जो फिल्म है उसका आपका एक फेवरेट डायलॉग कौन सा?
ट्रेलर में देखते भी हैं कि जिस टीम को Prashant Narayan का कैरेक्टर कोच कर रहा है वो एक बीएमसी की टीम है जिसको कोई स्पॉन्सरशिप नहीं है अगेंस्ट वेलम्स। तो कोच जो बने हैं उसको जो ऑफिशियल कोच है समझाता है कि बच्चे तो कभी जीत ही नहीं पाएंगे वेलम से, इनके पास ना जूते हैं, ना, ना किट है, ना हाइट है, ना स्टाइल है। तो Prashant Narayan कैरेक्टर कहता है कि अ, कोई भी अ, जंग जूते से नहीं हौसले से जीता जाता है।
कहानी मुंबई की है और हम मुंबई की बात करें तो मुंबई जो है वो खाने के बिना, फूड के बिना अधूरा है। अगर आप लोग सब आपका एक एक जो आपकी फेवरेट स्ट्रीट फूड आइटम है वो बता पाएँ।
वड़ा पाव बेस्ट होता है मुंबई, मेरे लिए तो वड़ा पाव।
चलो इसने मतलब सब वड़ा पाव बोल दिया, मैं भी बोलने वाला था तो मैं समोसा पाव बोल देता हूँ।
मुंबई या कहीं का भी मेरा फेवरेट गोलगप्पे हैं, पानी पूरी।
मैं और मेरी बीवी इतनी, इतनी सारी जगहों पे जाते हैं हम लोग खाने पीने के लिए ना, तो वी ऑल, हम लोग दोनों काफ़ी बड़े फूडीज़ हैं। सो अंधेरी से लेके टाउन तक हम लोगों ने हर सड़क पे जाके खाया है खाना, हर बड़े-बड़े होटल्स में भी खाया है और कई सारे सड़कों पे बैठ के हम लोग खाया है। तो मेरा ऐसा कुछ फेवरेट ऐसा कुछ है नहीं, वो मूड के हिसाब से बनता है कि आज ये खाया जाएगा तो यहाँ जाया जाएगा, ये खाने का दिल है तो यहाँ जाया जाएगा।
Of course, who doesn't like to eat. और बम्बई ऐसा शहर है जो जागता रहता है और हमारे यहाँ पर खाना तो चाहिए, जगह रहोगे तो, तो हर कोने हर मोहल्ले में कोई ना कोई स्पेशलिटी है। अब मूड पे है, वड़ा पाव खाएंगे, भुट्टे खाएंगे, दाबेली खाएंगे, समोसा खाएंगे, अलग अलग जगह, जैसे इन्होंने कहा दादर में पूछ लो कहाँ कौन सी जगह, टाउन में पूछ लो, हम बता देंगे आपको।
ऑडियंस को कोई मैसेज देना चाहें आप तो?
अभी तो हम सब chidiakhana को प्रमोट करने के लिए जुड़े हैं, तो एक बहुत ही layered, ब्यूटीफुल, सेवरल कैरेक्टर्स, रिच कहानी है जो एंटरटेनमेंट भी देगी और, और थिएट्रिकल, थिएट्रिकल एक्सपीरियंस ही इसका, इस, इस फिल्म के लिए बेहतरीन है।
બે જૂને આ film સિનેમાઘરોમાં રિલીઝ થવા જઈ રહી છે, જરૂર જોજો આપ સૌ. Thank you so much, thank you.